हेलो फ्रेंड्स, यूपी में lekhpal की भर्ती बहुत ही जल्द होने वाली है, लेकिन इसके लिए दो Documents होने बहुत ही ज़रूरी है। कौन कौन से Documents हैं, वीडियो को एंड तक देखिएगा। एंड यदि चैनल पर नए हो तो चैनल को subscribe करिएगा एंड वीडियो अच्छा लगे तो like जरूर करिएगा एंड अपने दोस्तों में शेयर जरूर करिएगा। जैसा कि आप सभी को पता है कि ये एग्जाम से यूपी ट्रिपल एस सी करा रहा है, UP triple S C Uttar Pradesh subordinate service selection board. तो जैसा कि आप सभी को पता है कि यूपी में lekhpal की भर्तियां जल्द ही ऐलान किया जा सकता है। यूपी ट्रिपल एस सी lekhpal के हज़ारों पदों पर भर्तियां की जा सकती है। ये उन छात्रों के लिए खुशखबरी है जो कि lekhpal की प्रिपरेशन कर रहे हैं। अगर आप भी lekhpal बनना चाहते हैं और इसके लिए तैयारी भी कर रहे हैं तो आपके लिए खुशखबरी बता दें कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग यूपी ट्रिपल एस सी जल्द ही लगभग आठ हज़ार दो सौ lekhpal के खाली पदों को भरने के लिए ऑनलाइन आवेदन आमंत्रण करने की तारीख ऐलान कर सकता है। बहुत ही जल्द ऑफिशियली नोटिफिकेशन आ सकता है। इसके लिए चैनल को subscribe करिएगा। जैसे ही ऑफिशियली कोई नोटिफिकेशन मिलता है हम आपको बता देंगे। तो इसके लिए आमंत्रण की तारीख का ऐलान किया जा सकता है। इसके लिए अंतर्गत सात हज़ार नौ lekhpal की भर्ती एंड एक हज़ार तिहत्तर राजस्व निरीक्षक, तिरपन पोस्ट की बात करें तो वरिष्ठ सहायक एंड बात करें एक सौ चार तो कनिष्ठ सहायक पदों के लिए भर्ती निकाली जा सकती है। काफ़ी लंबे से यूपी lekhpal bhati 2021 को लेकर संशय में की स्थिति बनी हुई थी, जिसके लिए उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग जल्द से जल्द भर्ती कराने के लिए संभव प्रयास किए जा रहे हैं। जैसा कि सभी को पता है कि चुनाव में बहुत ही कम टाइम्स है, तो उसके लिए बहुत ही जल्द नोटिफिकेशन आ सकता है। तो चैनल को subscribe जरूर रखिएगा। जैसा कि आप सभी कहता है कि एक मीडिया रिपोर्ट के माने तो यूपी राजस्व परिषद विभाग में lekhpal की कुल तीस हज़ार आठ सौ सैंतीस पद हैं, जिसमें चौबीस हज़ार पद भरे हैं, जबकि शेष खाली पदों को भरने के लिए यूपी राजस्व विभाग ने अब कमर कस ली है। और आने वाले समय में भी सभी पदों को भरा जाएगा, जिसमें चकबंदी और राजस्व lekhpal के दोनों पदें के लिए भर्ती कराई जाएगी। अधिक जानकारी के लिए यूपी ट्रिपल एस सी की आधिकारिक वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। आप गूगल कर सकते हैं, जो भी ऑफिशियली वेबसाइट है, आपको वहां से भी नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। बट चैनल को subscribe करिएगा, जैसे ही कोई ऑफिशियली नोटिफिकेशन आता है हम आपको बता देंगे। देखिए कौन कौन से सर्टिफिकेट हैं जो कि आवेदन के लिए बहुत ही अनिवार्य हैं। अगर आप भी यूपी lekhpal की भर्ती का इंतजार कर रहे हैं तो आपको बता दें कि जल्द ही बड़ी संख्या में भर्ती होने वाली है, जिसमें आवेदन के लिए ट्रिपल सी होना बहुत ही ज़रूरी है। साथ ही बात करें तो जिन्होंने पीटी पास किया है उनके लिए ही ये भर्ती है एंड उसका सर्टिफिकेट होना बहुत ही आवश्यक है। बात करें, बहुत लोगों को कन्फ्यूजन ये है कि पीईटी की, यूपी ट्रिपल एस सी पीईटी की रजिस्ट्रेशन फिर से स्टार्ट हो सकता है या नहीं हो सकता है, तो होने की संभावनाएँ हैं। देखिए, क्या फिर से रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो सकते हैं, तो होने की संभावना है, बिकॉज देखिए यहाँ पे बहुत सारे ट्वीट कर रहे हैं लोग कि डेट को एक्सटेंड किया जाए एंड फिर से री रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो, क्योंकि बहुत सारे लोगों का रजिस्ट्रेशन नहीं हो पाया है। एंड देखिए अब एग्ज़ाम्स कब होगा, जैसा कि आप सभी को पता है कि ये रजिस्ट्रेशन हुआ था मई से, पच्चीस मई से, एंड लास्ट डेट हुआ था इक्कीस जून को। एंड बात करें तो बीच में एग्ज़ाम सॉरी रजिस्ट्रेशन का जो भी लास्ट डेट था अप्लाई ऑनलाइन का, उसका भी डेट एक्सटेंड हुआ था। एंड देखिए अभी भी कुछ टाइम्स हैं, आपको यदि कोई भी फॉर्म में मिस है तो आप उसको करेक्शन कर सकते हैं। बात करें एग्ज़ाम्स की, तो एग्ज़ाम बहुत ही जल्द होने वाली है, सितंबर में लगभग। तो यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा एंड बेल आइकन को भी प्रेस करिएगा। यदि आपके जो भी प्लेटफॉर्म है, जो भी आप प्लेटफॉर्म यूज़ करते हैं, फेसबुक, इंस्टा, व्हाट्सअप, इस वीडियो को शेयर जरूर करिएगा। एंड जैसे ही कोई ऑफिशियली नोटिफिकेशन आता है हम आपको तुरंत बता देंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।